नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग? I hope आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आपको पता होगा एक वीक पहले मैंने आपको जनरल नॉलेज के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का पूरा लिस्ट दिया था पिछले साल के पेपर्स का एनालिसिस करके, और मैंने आपको बोला था ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इनको हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। फर्स्ट क्लास में मैंने आपको जनरल नॉलेज में आपको नेशनल मूवमेंट्स के बारे में बताया था। आज हम लोग पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है किंगडम। बायोलॉजी का पार्ट है किंगडम। आप देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आप पीवाईक्यू देखेंगे, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन 2022 में भी पूछा गया, 2023 की दोनों शिफ्ट में पूछा गया है, इसलिए ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। और मैंने आपको बताया जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मैं बहुत लेंदी आपको नहीं पढ़ाऊंगा, मेरी कोशिश रहती है कि पूरा टॉपिक आपको 10 से 15 मिनट के अंदर कवर कर दूँ, ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना वेस्ट हो, अननेसेसरी चीज़ें आपको पढ़नी ना पड़े। तो आज की इस क्लास में हम लोग पूरा किंगडम के बारे में पढ़ेंगे, देखेंगे कि किस तरह से डिफाइन किया जाता है। बेसिकली जो टर्म है वो है टेक्सोनॉमी। टेक्सोनॉमी को कैसे डिफाइन किया जाता है ये हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे। इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, किंगडम होता है, किंगडम के बाद क्या आता है, ऑर्डर होता है, ऑर्डर के बाद क्या आता है, क्लास आता है, क्लास के बाद क्या आता है, फाइलम आता है, ये सब कब किस ऑर्डर में आता है ये भी आपको जानना ज़रूरी है। किंगडम के बाद फाइलम आता है, ये सब सारी चीज़ें आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि फाइलम से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछ लेता है, ठीक है ना। कितने तरह के होते हैं, ऑर्डर कैसे डिफाइन करते हैं, क्लास कैसे डिफाइन करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है first topic national movement, national movement जिसके बारे में ऑलरेडी हम आपको लेक्चर प्रोवाइड करा चुके हैं। आज हमारा सेकंड टॉपिक होगा बायोलॉजी का, ये सेकंड क्लास है, इसमें हम आपको बेसिकली किंगडम के बारे में बताएंगे। और ऐसे ही टोटल जो मैंने आपको लिस्ट दी है 10-11 टॉपिक की, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अक्सर आप देखिएगा वहीं से क्वेश्चन पूछता है जनरल नॉलेज में। तो ऐसे धीरे-धीरे करके हम आपको ये सारे के सारे टॉपिक्स के आपको हम लेक्चर्स प्रोवाइड करा देंगे। और मैंने आपसे पिछली बार भी पूछा था, आप हमें बताइएगा कि आपको ये लेक्चर्स अभी चाहिए या फिर आपको एग्जाम के टाइम पर चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं हमारे बैचेज अवेलेबल हैं आपका इंग्लिश मीडियम के लिए इंग्लिश में और हिंदी मीडियम के लिए बाइलिंगुअल में। बाइलिंगुअल में मतलब क्या है, मतलब कि जो हमारा एक्सप्लेनेशन रहता है वो हिंदी में रहता है और जो टर्म्स वगैरह या जो कंटेंट रहते हैं वो सब कुछ इंग्लिश में रहता है। डिटेल्स जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, यहाँ पर इस बैच से रिलेटेड सारी डिटेल इन्फो अवेलेबल है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर मिल जाएगी। हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से भी आप पूरा कोर्स एक्सेस कर सकते हैं और वेबसाइट के थ्रू अगर आपके पास लैपटॉप है तो वहाँ से भी पूरा कोर्स एक्सेस कर सकते हैं। किसी तरह की इंक्वायरी चाहिए तो इस नंबर पर कॉल करके आप इंक्वायरी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक।
अब देखिए ये आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया, बायोलॉजी से रिलेटेड है, liver fluke belongs to which phylum. अब देखिए यहाँ पर पहले आपको समझना होगा ये होता क्या है। कई स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको पता ही नहीं होगा ये क्या होता है। तो देखिए इस वर्ड में दो तरह की चीज़ें हैं, या तो वो लिविंग है या नॉन लिविंग है। लिविंग को हम बोलते हैं बायोटिक, नॉन लिविंग को बोलते हैं अबायोटिक। अब लिविंग जो है ये पांच किंगडम में बटा हुआ है, फाइव किंगडम। पहला है आपका प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा भी बोलते हैं, प्रोटिस्ट भी बोलते हैं। दूसरा आपका बैक्टीरिया, या उसे हम बोलते हैं मोनेरो, मोनेरो, ठीक है। इसके बाद आपका आ जाता है फंजाई, और उसके बाद आता है प्लांट्स या प्लांटिया, और उसके बाद आता है एनिमल्स या एनिमलिया। अब देखिए ये जो हमारे पांच टाइप के किंगडम हैं, ठीक है, ये इनका हायरार्की दिया हुआ है, क्लासिफिकेशन है एक तरह से। लाइफ से शुरुआत होती है, डोमेन ये अभी बाद में ऐड किया गया, पहले जो हमारा पूरा हायरार्की था साइकिल वो इतना था। मतलब अगर हम आपको इसको सिंपल लैंग्वेज में समझाना चाहें तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। देखिए ह्यूमन बीइंग, इसका क्या साइंटिफिक, साइंटिफिक नेम होता है होमो सेपियंस। देखिए ये इसका डोमेन है यूकेरिया, ये क्या है डोमेन। किंगडम क्या है एनिमलिया, ठीक है। फाइलम है कॉर्डेटा, क्लास है मैमेलिया, ऑर्डर है प्राइमेट्स, फैमिली है होमिनिडे, जीनस है होमो और स्पीशीज है सेपियंस। स्पीशीज मतलब जाति, सेपियंस। तो किसी को भी अगर हमें क्लासीफाई करना हो, जैसे हम बोल सकते हैं टैक्सोनॉमी, अगर हमें किसी की भी बतानी हो, चाहे वो कोई भी एनिमल हो, प्लांट हो, बैक्टीरिया हो, फंजाई हो, हम ऐसे ही डिफाइन कर सकते हैं। और ये आपके सामने स्ट्रक्चर बना हुआ है। सबसे पहले हम क्या बताते हैं कि किस किंगडम का है। जैसे सपोज मान लीजिए लॉयन है, तो किस किंगडम का है, ऑब्वियस है एनिमलिया। फिर उसके हम फाइलम देखेंगे। किंगडम के अंदर अगर एनिमलिया किंगडम है तो एनिमलिया किंगडम के टोटल ग्यारह फाइलम होते हैं। टोटल कितने फाइलम होते हैं, इलेवन फाइलम। किंगडम एनिमलिया के इलेवन फाइलम होते हैं, आपके सामने लिखे हैं, देख लीजिए। Porifera, Cnidaria, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। इनके सबके एग्जाम्पल आपके सामने यहाँ पर हैं। पॉरीफेरा स्पंज जो आप जानते हैं वो पॉरीफेरा का ही एग्जाम्पल है। ये देखिए ये पूरे जो आपके स्ट्रक्चर हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये पॉरीफेरा का एग्जाम्पल है। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, आपसे पूछा गया था लिवर फ्लूक। लिवर फ्लूक किस फाइलम को बिलोंग करता है। तो लिवर फ्लूक जो है वो है प्लेटी हेलमिन्थिस, ये आपके सामने। और ये जो टेप वॉर्म, ये बेसिकली आप जानते होंगे कि जो टेप वॉर्म से जो आपको आ, क्या बोलते हैं, जो बीमारियां होती हैं मोस्टली ये जानवरों में पाया जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से हमें बीमारी होती है। टेप वॉर्म होता है, लिवर फ्लूक होता है, ये सब के सब किस आपका फाइलम को बिलोंग करते हैं, प्लेटी हेलमिन्थिस। आप यहाँ पे देख सकते हैं किंगडम एनिमेलिया के 11 टोटल टाइप होते हैं, 11 फाइलम होते हैं, और ये 11 फाइलम यहाँ पे लिखे हुए हैं। एक एक को सबको डिफाइन किया गया कौन सा एनिमल किस फाइलम को बिलोंग करता है, हर एनिमल अलग अलग फाइलम को बिलोंग करता है। टोटल 11 फाइलम में डिफाइन किया गया। तो आपको एक चीज़ अब क्लियर समझ में आ गई होगी, there are total 5 types of kingdom. कौन कौन से होते हैं? आपका बैक्टीरिया हो जाता है जिसे मोनेरो बोलते हैं, प्रोटिस्टा होता है, फंजाई होता है, प्लांटिया या प्लांट्स होते हैं और एनिमल्स होते हैं। तो आपसे कोई भी पूछेगा तो आप बता सकते हैं, एटलीस्ट आपको जैसे ह्यूमन बींग्स है तो पता है एनिमल है, लॉयन है पता है एनिमल है। तो अब सीधी सी बात है किस किंगडम का है, एनिमलिया किंगडम का है, उसके अंदर फाइलम होंगे, फाइलम की कई सारी क्लास होंगी, फिर क्लास के अंदर ऑर्डर आएगा, ऑर्डर के अंदर फैमिली होगा, फैमिली के अंदर जीनस होगा और उसके बाद उसकी स्पीशीज़ होंगी। ठीक है, ये आपके सामने एग्जाम्पल है, ये आपके देखिए, ये आपका निडेरिया का है, उसके बाद ये आप देख लीजिए ये टेनोफोरा का है, ये प्लेटीहेलमिन्थिस, ये एनेलिडा का है, ये एंथ्रोपोडा का है और ये मोलस्का का है। ये आप देख सकते हैं एस्केल एस्केलमिन्थिस का एग्जाम्पल है, और ये आप देख सकते हैं आपका एकिनोडर्मेटा का है, और ये इसके साथ साथ आपका कॉर्डेटा का एग्जाम्पल है, ये आपके सामने यहाँ पर है। ठीक है, बात आपको समझ में आ गई। ये हेमिकॉर्डेटा है और ये कॉर्डेटा है। तो क्लियर आपको समझ में आ गया कि कैसे हम स्पेसिफाई करते हैं किसी भी एनिमल, किसी भी प्लांट, किसी भी बैक्टीरिया, किसी भी फंजाई को। समझ में आ गया। सबसे पहले हम उसका किंगडम डिफाइन करते हैं, किंगडम के बाद हम उसका फाइलम डिफाइन करते हैं, फाइलम के बाद हम उसका क्लास डिफाइन करते हैं, क्लास के बाद हम उसका ऑर्डर डिफाइन करते हैं, फिर हम फैमिली डिफाइन करते हैं, फिर जीनस डिफाइन करते हैं और फिर स्पीसीज डिफाइन करते हैं। इसको बोलते हैं टैक्सोनॉमी। यहाँ।